सो हे गाइस वेलकम टू दी चैनल आज मैं आपको पतंग कैसे बानते हैं और उडाते हैं वो सिखाउगा तो यहाँ पर मैने एक पतंग ले ली है अब हम इसमें चार hole करेंगे डो उपर की side और दो नीचे की side एक हाट जितने gap छोड़ कर हम नीचे की side में hole करेंगे अब जहाँ पर mark किया है वाँ पर एक pen की help से hole कर देंगे नेक्स्ट हम दोरी लंगे तो जितनी पतंगे उससे थोड़ी ज्यादा दोरी लेकर हम उसे डबल कर देंगे दोरी को डबल करने का यही फैदा है कि उड़ते टाइम दोरी कटेगी नहीं तो यह हमारी दोरी तयार है अब हम पतंग को उल्टा करेंगे और एक grammण से दोरी को पास करेंगे फिर दूसरी साइट से नीचे की साइट भी फॉलो करेंगे, एक साइट से पास करेंगे, और फिर दूसरे साइट से निकालेंगे, और यहाँ पर हम नौट बान देंगे, अब हम दोरी को इस सरीके से उपर लेंगे, और दोनों साइट से इक्वल कर देंगे, फिर लास्ट में हम उपर की साइट नौ सारी पतंग उड़ने के लिए तयार हैं तो चले इसे उड़ाते हैं पतंग को उड़ाने से पहले हम पतंग को इस सरी के से बेंड कर देंगे हमें लकड़ी की साइट पतंग को बेंड करना है अब हम पतंग को फिरकी की दोरी के साथ बांध लेंगे तो यहाँ पर मैंने को बान लिया है आप इस सरीके से फिरकी को किसी इड या पत्थर के नीचे रख सकते हो आपको फिरकी के एक्जेक्ट आगे खड़ा रहना है तब फिरकी में से दोरी इजिली निकलेगी तो चड़े अब पतंग को उड़ाते हैं जिस साइड पवन आ रहा है उसी साइड हम पत आएगी अगर हवा आ रही है तो पतंग इजिली उड़ जाएगी और अगर हवा नहीं आ रही है तो इस सरीके से हमें पतंग को बारी बारी खीचना पड़ेगा तभी पतंग उपर की साइड जाएगी तो कुछ यही स्टेप फॉलो करते करते आपकी पतंग उड़ जाएग तो यहाँ पे आप देख सकते हो दूरी कितनी आसाइं से निकल रही है यहाँ पे हमने पेचे पी लगा दिये है और यहाँ पे हमने पतंग को काट दिया है फिर से हम पेचे लगा रहे हैं और यहाँ पर फिर से हमने ओपनेट की पतंग काट दी है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स फर वाचिंग